अन्मोल मैट्स को लेके बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज है वो SSC की थियारी तो कर रहा है काफी टाइम से लेकिन मैट्स में उसका स्कोर अब यह भी कुछ अच्छा नहीं आ रहा वो दिन में 12-12 गंटे पड़ता है फेमस टीचर से उसने सारे कोर्स कंप्लीट कर ली है जब टीचर समझा रहे होते हैं तब तो अन्मोल को सबसमझ में आता है लेकिन जब वो खुद से प्रैक्टिस करने बैठता है तो उसे एक कोशन समझ में नहीं आता यह क्यों हो रहा है मेरे साथ बाकि को रिजल्ट मिल रहा है तो मुझे क्यों नहीं मिल रहा बाकि मुझे पीशे चोड़ते जा रहे है शायद मैं पैदा ही बेवकूफ हुआ था यही एक रीजन हो सकते है कि मैं मैंस में इतना बेकार हूँ अन्मोल मेंटली गिवप कर चुका है कै इस तरह अन्मोल कभी SSC कर पेपर क्लियर कर पाएगा बोस बोस अपने पहले अटेंट में इंकम टेक्स ओफिसर सेलेक्ट हो चुका है मैंस में प्री में पचास में से पचास लाना और मैंस में नब्बे में से नब्बे लाना कोई चोटी मोटी बात नहीं है बहुत सारे कैनिडेट्स बस ये सब नहीं देखते हैं से स्कूल लाने के लेकिन बोस के लिए ये उसकी हकीकत है अन्मोल को लगता है कि बोस तो पैदा ही परफेक्ट हुआ था कि मैस में तो शुरुआत से ही अच्छा था कि ये उसके जेनेटिक्स हैं जो उससे पढ़ाई में इतना अच्छा बनाते है वो एक अच्छे स्कूल में गया था शायद से उसे अच्छी ट्यूशन का अक्सस था इसलिए वो अन्मोल से आ गया लेकिन अन्मोल को ये बात नहीं पता कि इनमें से एक भी बात सच नहीं है एक टाइम ऐसा भी था जब बोस को मैस के बेसिक बेसिक फॉर्मला भी नहीं पता थे जब मैस के सेक्छन में बोस का स्कूर पचास में से सिर्फ पांच नंबर आया कर दा था बोस की स्कूलिंग भी बिल्कल अन्मोल जैसी रही है बोस की mental capacity सेम अन्मोल जैसी ही है बलकि बोस एक ऐसे घर से आता है जहां पर उसे tuition बेजने के लिए पैसे नहीं थे उनके पास बोस की starting अन्मोल से भी कई गुना नीचे थी लेकिन उसके maths पढ़ने का तरीका वो जिस तरह इस problem को tackle करता है उसी ने final cutoff में सारा difference लेका आया इनकी ranks के बीच में जहां पर बोस पहले अन्मोल में rank 1 लेका आया है और अन्मोल उसका तो final result में नाम ही नहीं कहीं पे भी अगर मैं तुम्हें यह चीज़ बता हूँ कि एक इनसां तीन महीने के अंदर 45% accuracy से 95% accuracy तक बहुत सकता है तो शायद तुम उसके विश्वास नहीं करोगे लेकिन एक सची कहानी है यह मेरी कहानी है 11th class के final exam में maths में score मेरा 45% था 12th के boards exam में सिर्फ तीन महीने बचे थे January से मैंने पढ़ना स्टार्ट करा और महारश में paper थे और उस तीन महीनों के अंदर मेरा score 95% पहुच गया बिल्कुल इसी तरह जब मैंने अपना CGL का life में पहला mock test दिया तो उस में maths में मेरा score 25 से भी कमाया था 50 में से मैंने थोड़ी वो time management strategy लगा के उस score को 18 दिनों के अंदर 30 और 35 के बीच में तो मैं ले आया लेकिन उससे उपर मेरी कोई improvement नहीं हुई फिर चाहे मैंने कितनी भी महनत करी ऐसा मेरे साथ CGL 2021 के tier 1 तक चला मैंने CGL 2022 का form भी बढ़ा लेकिन इस बार मैंने अपनी strategy में जरा सा छोटा सा change करा जिस change की होज़ा से मेरा score 130 से 168 पहुच गया CGL 2022 के tier 1 में maths में 50 out of 50 नमबर आये मेरे इस score के साथ मैंने double yoga का top भी पार कर ली maths के त्यारी करने की मैंने ऐसी strategy निकाल ली जिससे मेरे marks कम टाइमें बहुत जादा बढ़ गए के तुम भी जाना चाहते हो मेरा secret तरीका मेरा secret method जिस method से मैंने कभी कोई course नहीं लिया फिर भी under 350 rank लेक आया हूँ मैं all over India CGL 2022 में और post मिली मुझे डबले हो strategy बहुत simple है तुमें उन जगा काम करना है जहाँ पे तुम सबसे जादा week हो अब तुम बोलोगे ओ वाव अखेल ये तुम बड़ी नहीं चीज बताई तुमने मुझे कुछ ऐसा भी बता दे जो मुझे पहले से ना पता हो ठीक है मैं तुम्हारी बात समझता हूँ तुम्हें अपने week areas पे काम करना है तुम्हें बात पहले से पता है इसलिए तो तुम maths पढ़ रहो क्योंकि अभी तुम उसमें कमजोर हो लेकिन मैं तुम से ये चीज पूछना चाहता हूँ maths के अंदर तुम किन किन चीज हो में week हो ये चीज तुम ही कैसे बता तुमने बिना सोचे समझे एक book खरीद ली या फिर कोई course खरीद लिया और सो complete करने में लग चुके हो तुमने एक बार ये भी जादने कोशिश ने की कौन से topics तुम्हें पहले से पता है इस paper में maths 10th class के level की आती है और 10th class तो हम सब पास करके आया है ना चाहिए तुमने 10th के बाद माच छोड़ दियो लेकिन 10th class तो तुम भी पास करके आया हो ना तो तुमने एक बार तो course पूरा करी रखा है ओ से लीबस हो सकता है 10th level का ओलिकर कोशिश तो बहुट टफूत है मुझे पता है मैंने ऐसा वीडियो में देखा है क्या तुमने वो questions एक full mock test लाके देखे हैं नहीं ना अगर तुमने एक full mock test लाके देखोगे तो तुम्हें पता चलिए questions hard, easy, medium तीनों level के आते हैं ठीक है तुमसे hard वाले questions नहीं हो रहे है geometry के बार में हर कोई भूल जाता है मुझे भी याद नहीं दी जब मैं पहली पर लगाना शूरू करा था paper लेकिन ऐसे कुछ तो questions हो सकते हैं जो तुमसे अभी के अभी हो जाएंगे और चाहे तुम्हें कोई formula कुछ नहीं आता कम से कम तुम कुछ questions में option put करके तो answer निकाली सकते हो 25 में से 5 questions तो ऐसे होई जाएंगे तुम्हारे और ये कोई भी mock test return करने का तुम्हारा पहला step है एक mock test लगा के देखो man's का sectional उसमें अपना score देखो अगर तुम्हारा score 15 नंबर से कम आ रहा है और तुमने सारे questions में या तो तुके मारे हैं या तो option put करके देखा है तो फिर मैं कह सकता हूँ कि तुम्हें basic से start करने की ज़रू होता है उसके लिए मैं तुम्हें suggest करूँगा कि तुम किसी YouTube वीडियो में से कुछ 6-6 topics जो कि मैं description में दे दूँगा वो तुम किसी YouTube वीडियो से कर लो अगर तुम्हारा score 15 नंबर से थोड़ा सा उपर आ रहा है तो मैं इमान के चलना हूँ कि तुम्हें basics तो पहले से ही पता है इस case में तुम्हें सब वही topics prepare करने की ज़रू होता है जो या तो तुम्हारी गलत हो गए या फिर तुम्हें उनकी formulas नहीं बता और अब तुम्हें book से त्यारी करने चाहिए ना कि किसी वीडियो से और ये चीज़ बहुत important है ये बहुत बड़ा reason हो सकते है कि 2-3 बार तुम्हें अपूरा syllabus complete कर लिया उसके बाद भी तुमसे question नहीं बन पा रहे एक वीडियो में teacher तुम्हारे ले सारी महनत करके दे देता है वो अपने मूँ से तुम्हें concept बताता है तुम्हें formula बोल के बताता है तुम्हें question तक पढ़के बता देता है question तुम्हें पढ़के समझा तक देता है वो तुम्हें ले solution भी करता है और उसको solution भी तुम्हें पढ़के समझा देता है तुम्हें इन में से कोई भी चीज खुद से देखने की खुद से पढ़ने की जरुत भी नहीं पढ़ती वो सब तुम्हें बोल बोल के बताता है तुम्हें ऐसा लगता तो है कि तुम्हें सब समझ में आ गया लेकिन जब तुम्हें कोशन करने बैठते हो तुम्हें कोशन का मतलब भी नहीं बता होता कि ये पूछ कह रहा है और इस चीज़ा काराणी है ये कि पहली बार जब कोशन हो रहे थे तो टीचर ने तुम्हें बताई कि कोशन में हो कर रहे तुम्हें खुद से पढ़ के नहीं समझा हो उसे उसने सारी मैनट तुम्हें ले करी और तुम्हें आंसर धालियें पर उसके दे दिया तुम्हारे दिमाग को ज़रा सी भी मैनत नहीं करनी पड़ी लेकिन एक book में तुम्हें concept read करना होता है तुम्हें question पढ़ना होता है तुम्हें खुद उसे समझना होता है तुम्हें उसका answer खुद करना होता है और तुम्हें उसका solution भी खुद ही समझना होता है वहाँ पर तुम्हारे पास कोई टीचर नहीं आने वाला है कोशन बताने के लिए कि बेटा ये बॉशन बोल क्या रहा है बेटा इसकी requirement क्या है शुरुवात से तैयारी तुम ऐसे ही करो जैसे तुम्हें पेपर मिलने वाला है जिस तरीके से तुम्हारी understanding develop होने वाली है अब मुझे पता है तुम क्या बोलो कि अ लेकिन अखिल शॉर्ट ट्रिक्स हा क्या अगर मैं बुक्स से पढ़ोंगो तो वो तो सम भी सो रहेंगी ना मेरी वो तो सिर्फ टूशन वाले पढ़ाते हैं न देखो अगर कभी तुम्हें बुक्स से प्रपेर करने कोशिश की है तो तुम्हें पता होगा कि एक्जांस में जितनी भी शॉर्ट ट्रिक्स होती है उस सारी बुक्स में दी होती है मुझे पता है कि जो बुक मैं रेकमेंट करता हूँ ये रिशिकेश कुमा की Complete Mathematics और सबसे पहले ये देखा कि इसमें सारे Concepts सारे Important Formulas तुम्हें दे ही रखे हैं जैसे ये देखो Allegation का Rule ये इस Topic का सबसे Important Concept है सबसे Important Formula है जो बहुत सारे Questions में जोता है और ये बुक में काफी अच्छी तरह से समझाय हो है कई-कई Examples, कई-कई Forms में अब जब तुम्हें एक Sectional Test Attempt कर चुके हो तुम्हें उसे Analyze करना है पेपर को Analyze कैसे करते हैं मैंने इसके लिए एक Detail Video बना रखी है वो उपर यहाँ पे, यहाँ पे कहीं ना कहीं आ रही होगी तुम वो देख सकते हो Analysis करने के बाद तुम्हें पता चले कौन से कौन से Chapters हैं जिन पर तुम्हें फोकस करना है तुम्हें उसके Concept समझ लेना है तुम्हें उसके Example Solve करना है फिर तुम्हें उसके Exercises complete करनी है और उसके बाद तुम्हें उसके Topic Wise Test करनी है जो कि testbook.com पे available रहते हैं अगर तुम्हारे पास testbook का subscription नहीं है तो मैंने link में जो है 10% discount का एक link दे रखा है तो महाँ से जा के लिए सकते हो तुम्हारा goal है कि तुम्हें ये सब करना है एक chapter एक दिन के अंदर इस तरह कि उसमें 95% accuracy आजाए अब 95% accuracy कैसे आएगी मैं तुम्हें बुक फिर से देखाता हूँ इक बार जैसा कि तुम देख सकते हो सबसे पहले यहाँ पे सारे concept दिये हो है फिर उसके बाद तुम्हें सारे formulas भी समझाये हो है उसके बाद तुम्हारे examples भी शुरू हो जाते है examples के बाद इन examples के बाद तुम्हारी पहली exercise शुरू हो जाती है इसके बाद इसके solution भी शुरू हो जाते हैं जैसा कि तुम देख सकते हो और उन solutions के बाद तुम्हारी दूसरी exercise शुरू हो जाती है ऐसे में तुम्हें सबसे पहले concepts पढ़ लेने हैं सारे अब मैं तुम्हें यह नहीं कहूँगा कि तुम्हें नोट्स बनाने की ज़रोत है क्योंकि यह सब पहले से बुक में दिया हुआ है तो उसे बार बार लिखने का क्या फायत है इससे बढ़िया तुम्हें एक pen लो और उन चीजों को underline करते चलो या फिर important formulas पर एक box बनाते चलो और यह चीज important है कि तुम्हें पैंसे करो ना कि एक pencil से मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे जो भी actions होगें उनके consequences होगें अगर एक बार mark लगा दिया तो वो मिट नहीं सकता ऐसा होगा तब ही तुम बिल्कुल सोथ समझके उसे बिल्कुल अच्छे से पढ़के उसकी marking करोगे उसे underline करोगे अगर तुम underline करने के बाद उसे अराम से rub कर सकते हो तो तुम एतने सोचने की जुरूत नहीं बढ़ेगी तुम कहीं भी कहीं मर्ची कुछ line लगा दे रहोगे और उसमें तुम्हारा focus नहीं बन पाएगा लेकिन अगर यही चीज तुम पैंसे करोगे तब तुम्हें पत है एक बार mark लगा दिया वो हटेगा नहीं तो जब तक तुम 100% sure नहीं हो जब तक तुमने एक एक word पढ़ने ही ला जब तक तुम्हें समझ में नहीं आ गया कि उसका मतलब कहा है तुम इसे mark नहीं करोगे क्योंकि अपनी book बरबात करने का किसी को मन नहीं होता तफाल तुमें तुमें शब तो दिख रहे हैं लेकिन उपका मीनिक तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है वहीं reading with mind एक एक चीज जो तुमने पढ़ी है तुम्हें सब दिमाग में बैठ चुका है formulas याद रखने के लिए तुम उन्हें एक बार जोड़ लिख सकते हो गहीं न कहीं examples करते वे तुमें एकदम से solution नहीं देख लेना है पहले उसे कम से कम पांच मिनिट तक try करना है करनी की उसके बाद ना हो तुम बिल्कुल solution देखो इन पांच मिनिट के अंदर तुम चाहे तो formulas फिर से वापस जा के देख सकते हो लेकिन तुमें solution नहीं देखना है पहले इस सारे examples कम्प्लीट करने के बाद अब exercise की तरफ बढ़ना है आगे first exercise की तरफ आगे बढ़ो उस exercise में देखो कि questions कितने सारे हैं जितने भी questions हैं उतने ही मिन्टो का timer लगा लो example के तरफ लेता हूँ अगर किसी exercise में 63 questions है तो तुमें 63 minutes का timer लगा लेना है अपने फोन में हर एक question के लिए तुमें एक मेंट रखना है exercises वैसे ये attempt करो जैसे कि तुम test दे रहे हो अगर तुमने 93% questions देख लिए और तुमारी accuracy उनमें 95% बैट रही है इसका मतलब तुमें chapter अच्छे से समझ में आ गया है और आगे तुमें इतनी दिक्कत नहीं होने वाली अगर score इससे कम बैट रहा है तो घबरानी के जुरुत नहीं है अपनी mistakes देखो solution से उन्हें match करके देखो और फिर अगली exercise की तरफ बढ़ो अपनी गलतियां देखने के बाद उन्हें correct करने के बाद अगली exercise में तुमारे 93% questions हो जाने चाहिए और 95% accuracy हो ही जाने चाहिए अगर तुमने ठंक से focus के साथ पढ़ा है तो अगर तुमने calculation में जादा time ले लिए और तुम 93% question देख पाए उस case में तो गपराने की ज़रूत नहीं है calculation की speed तुम और practice करोगे और chapters की तो धीरे धीरे तुमारी increase होई जाएगी अब exercises खतम करने के बाद भी तुमें topic wise test की तरफ भढ़ना है जो की तुम online दोगे बिल्कुल test environment की तरह अब ये पूरी process, concept, example, exercises, topic wise test तुम 2-3 chapters के लिए करो और उसके बाद maths का एक पूरा sectional test दो ये देखने के लिए कि maths में तुमारी improvement कितनी हो रही है overall हर हफते एक दिन कम से कम एक full test तो तुम लगाओ ये देखने के लिए कि overall तुमारी paper में कितनी improvement हो रही है इस method को follow करोगे, selective preparation का तो नहीं तुमारा course बहुत जल्दी complete हो जाएगा record time के अंदर, तुमारा score बहुत तेरी से बढ़ जाएगा अब मुझे पता तुम क्या बोले हो लेकिन अखिल मैं बुक से नहीं पढ़ सकता, मैं बहुत जल्दी बोल हो जाता हूँ मुझे समझ में नहीं आता लिखा क्या होगा है मैंने तुमें शुरुआत में बता रहा था कि test के अंदर तुमें खुद बढ़के समझना question में क्या लिखा होगा है अगर तुम पढ़ते चीजों को बोर हो जाते हो तो तुम एक्जाम कैसे दोगे अपने दिमाग को थोड़ा control में लाओ अब तुम कोई 5 साल के छोटे बच्चे नहीं रह रहे हो जो तुमें 24-7 entertainment चाहिए और ये एक बहुत बढ़ा reason है कि इतने famous famous है इतने नामी teacher से पढ़ने के बाद भी तुमारे अच्छे marks नहीं है आपारे math में तुम आपे entertainment के लिए जा रहे हो इतनी जल्दी बोर हो जाने का reason ये कि तुम ने अपने दिमाग को इस तरह fry कर चुका है technology वाज़से कि अब तुम 5 मिनट भी किसी चीज़ फोकस नहीं कर सकते अपने phone को चेक करें बिना मुझे पर यकीन करो जब तुम्हें result दिएगा ना तब तुम्हें कोई बोरियत नहीं होएगी जब तुम्हें तुम्हारी महनत का फल मिलेगा ना तुम्हारी आखों के सामने तब तुम बुक्स से होती हैं अगर तुम वही सेम classes back to back attend करोगे तो चैप्टर पूरा एक दिन में complete के जा सकता है साथ साथ गंटे के अंदर पिनाकल जैसी बुक करके हो सकता है तुम्हें 300 से 400 कोशन में ले एक चैप्टर के अंदर मेरे experience में बहुत जाता है एक exercise के अंदर तुम्हें 80-90 कोशन मिलते हैं जो मैंने मुख बताई रिशिकेश कुमार की तुम वैसे करो पहले 80-90 कोशन लगाओ उसके solution देखो अपनी mistakes correct करो उसके बाद next set में तुम 80-90 कोशन लगाओ इससे तुम हर टाइप का question एक बार पहले set में देख लोगे तुम अपनी गलतियां से धहर लोगे और अगले set में तुम्हें पता चल जाए कि questions को attempt कैसे करना है तो तुमारी accuracy 95% तक बहुत अराम से पहुच जाएगी अगर इतना सब जानने के बाद में तुम्हें भी भी लग रहा है कि बुक से पढ़ना तो हमेशा बोरिंगी रहेगा तो मैं तुम्हें बता दो तुम्हें किसी competitive exam में अपना time waste करने की ज़रुवत नहीं है preparation की journey में तुम्हारे सामें बहुत सारे challenges आएंगे और अगर तुम्हारा ये attitude है ना कि मुझे पढ़ने सा बोरियत होती है कि मैं बुक पढ़ने सकता दो मेंट कि कुछ भी लिखा हुआ मेरे दिमाग में नहीं हुसता तो तुमसे fuck night time waste कर लो जाओ जाके किसी अन्मोल की जिंदगी जी हो लेकिन अगर तुम्हारी dream है तुम्हारा passion है तुम्हें officer बन के ही रहना है तुम्हें पता है इस journey में बहुत सारी कठीनाई आएंगी बहुत सारी दिक्कत आएंगी लेकिन तुम उनसे निपटने के लिए दिन और रात एक करने के लिए यारो तुम मेहनत करने के लिए यारो तुम मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि तुम्हारे ये जो भी concern है तुम्हारे जियर भी ख्याल है न इन सबसे फरक नहीं पड़ता मैं चाहता हूँ तुम सोच के देखो सबसे पहले अपना salamis complete करने में लगेवे हो ये भी नहीं जानते कौनसे topic तुम्हें पहले से आते है और कौनसे तुम्हें वीग हो तुम रोज classes लेते हो और तुम्हें कुछ ना कुछ ऐसा देख जाता तुम्हें सरमजमें नहीं आता शायद से हो geometry तुम्हारा फोकस कहीं वह जा चुका है ती देर में अपने फोन में साइड में इस्टाग्राम रीज खोल लेते हो तुम बहुर हो चुके हो न और इस वजह से क्लास पर कभी ध्यान आनी पाता तुम्हें लगता है तुम महरत तो बहुत कर रहे हो बारा बारा घंटे पढ़ रहे हो लेकिन एक टॉपिक करने भी तुम्हें 14 से 15 दिन लग जाते हैं ऐसे प्रिपेर करते हैं तुम्हें तीन साल से उपर हो चुगे लेकिन कोर्स तुम्हारा अभी भी बूरा नहीं हुआ है रिवीजिन तो दूर की बात है टेस्स का देना आच चुगा है तुम्हें टेस्स अटेम्ट करने तो जाते हो लेकिन तुम्हें कोशन्स पूछ कह रहा है यही नहीं बता कोई एक hard question तुम एक दिख जाता है उस पर तुम पांच मिनिट वेस्ट कर देते हो और फिर उसे गलत मात करके आगे भड़ते हो ऐसा करकर के तुमसे कुछ question शूट पे पीछे के तुम्हें थोड़ी सी anxiety हो रही है cut off clear होगी या नहीं होगी आखिर में तुम्हें पता चलता है कि तुम सिर्फ 10 मांक से रह गए और वो ऐसे type ए questions थे जो कि तुम बहुत अराम से कर सकते थे अगर तुमने उन hard questions में अपना time waste नहीं कर रहा होता अगर तुमने याद करने में time waste नहीं कर रहा होता करता था books boring है सोचो YouTube पे तुम्हें किसी topper का interview देखता है अब वो वहाँ बैठा हूँ बोल रहा है कि वो शायद तुम से भी गया गुजरा था उसने मेहनत करके वो seat ले ली जिस पे तुम्हारा नाम था वो future जो तुम्हारा हो सकता था सोचो तुम्हारे अंदर जैलिसी की feeling आएगी जो उसकी तरफ नफरात आएगी जो negativity आएगी कैसा लगएगा सोचके अच्छा नहीं लगएगा बिलकुल भी है ना अब ही तुम इसी रास्ते पे चल रहे हो अब मैं चाहता हो तुम सोचके देखो तुमने अपना brain को hack कर लिया और अब इन चीजों के solution find करने पे लगए हो तुम शुरुआत में बुक्स में जो भी लिखा है तुम एतना कुछ समझ में नहीं आता लेकिन तुम अपने आपको मजबूत रखे वे हो शायद एक गंटा, शायद दो गंटे शायद एक दिन, शायद दो पूरे दिन लग जाता है तुम्हें सिर्फ एक पेश को समझने में लेकिन तुम फिन भी हार नहीं मान रहे बोरो के, रील्स और शॉर्ट से नहीं देखने बैट रहे धीरे धीरे ही सही तुम अपनी गलतियां सुदा हरने लगे हो धीरे धीरे ही सही तुम्हारी स्पीड में तुम्हें इंप्रूमेंट देखना शुरू हुई है तुम्हारा स्कोर इतनी तेस से इंक्रीज होना शुरू है जो तुमने पहले कभी नहीं देखा जो कोश्चन्स पहले तुम्हें समझ में नहीं आते थे के बोल के रहे हैं अब सब समझ में आ रहा है तुम्हारा स्कोर देरे देरे टॉपर्स की तरफ बढ़ रहा है तुम्हारी ड्रीम पोस्ट अब तुम्हें अपने सपने साकार करना impossible नहीं लगता तुम्हार मैनत करते हो तुम्हें और रिजल्ट मिलता है और आखिर में जब final result कि सब्स अब बहुता है उसमें तुम्हारा नाम है सोचो कैसा लगेगा तुम्हें यह सब सोचके अगर तुम्हें अभी बात वह श्श्वास नहीं कर पा रहे हो अगर तुम्हें अभी बी तुम्हारी और मेरी शक करते हैं तुम्हारे वो बड़े-बड़े कोचिंग इंसीटूट के टीचर जिनके तुम से फिक रिपीट कस्टमर बनके रह गयो उन्होंने फीसे तो बहुत ले ली तुमसे लेकिन अभी तक सेलेक्शन नहीं कर वह पाए तुम्हारा अगर तुम्हें सही टाइम पे कैसा मेंटर मिल जाता जो तुम्हें सही रस्ता दिखाता जो तुम्हें तुम्हारी गलतियां बताता जो तुम्हें उन्हें सुधारने का तरीका बताता तो शायद आज तुम्हारा ये हाल नहीं होता जुड़ो मुझसे, मैं बनोगा तुम्हारा मेंटर मैं लेके जाओंगो तुम्हें सिकसे के रास्ते पे मैं लेके जाओंगो तुम्हारी प्रिपेशन को अगले लेवल था मैं तुम्हें बताओं कि तुम्हारी गलतियां क्या है और नोने सुधारने का तरीका क्या है जॉइन करो मेरे टेलग्राम चैनल जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है अब मैं वही मिलूँगा तुम्हें सर जुकाओ, काम करो